Hello dear students, welcome to Professor SP Goyal IAS classroom. प्यारे विद्यार्थियों, आज हम हिंदू का और Indian Express न्यूज एनालिसिस और MCQs और मेन के दो तीन क्वेश्चन आप ये देखिए, रोजाना आपको MCQs मिल रहे हैं हंड्रेड परसेंट हर लाइन को पढ़ के, The Hindu Indian Express. और रोजाना आपको मेन के क्वेश्चन मिल रहे हैं और मैं बताता भी हूँ आपने कैसे आंसर लिखने हैं मेन के, और मॉडल आंसर भी बना के दूंगा। मुझे लगता है इससे बढ़िया कोई मॉडल नहीं है इंडिया में Current Affairs की तैयारी करने का Prelims और Mains के लिए। अब हम चलते हैं सीधा The Hindu की न्यूज एनालिसिस पे। अब ये टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट पे है, on the jurisdiction of CBI. ऐसे ही ईडी पे आ सकता है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जेक्शन किया है कि सीबीआई जो है, जो उसकी पावर है और ईडी की जो पावर है वो मिसयूज ना हो। आप सभी को पता रोजाना ये आ रहा है और ये एलिगेशन भी है अपोजिशन पार्टीज का कि रूलिंग पार्टी जो है सीबीआई ईडी को इस्तेमाल कर रही है अगेंस्ट अपोजिशन मेंबर्स। ठीक है, तो इसमें जो है एक तो ये बताया गया पब्लिक ऑर्डर और पुलिस वो स्टेट सब्जेक्ट है सेवन शेड्यूल का, और सीबीआई भी जो है पुलिस की है, ये पुलिस के इक्विवेलेंट है सीबीआई। इसलिए जो स्टेट्स में स्टेट्स की कंसेंट लेना जरूरी है। बहुत सारे स्टेट में, जैसे वेस्ट बंगाल है, तमिलनाडु है, बहुत सारे स्टेट ने कंसेंट नहीं दिए, रिवोक कर दी कि भाई सीबीआई हमारे कंसेंट के बगैर नहीं काम करेगी, हम नहीं देते कंसेंट। वहां सीबीआई नहीं कर सकती, फिर भी सीबीआई ने वहां जो है इन्वेस्टिगेशन की है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट में ये केस गया। समझ गए ना? तो ये आ सकता है कि इनकी जो सीबीआई की ईडी की क्या जुरिस्डिक्शन है, क्या ये सेंट्रल एजेंसी जो है होम मिनिस्ट्री के कहने से काम कर रही है, ये सारा आपको क्लियर होना चाहिए क्योंकि ये गवर्नेंस का, लॉ एंड ऑर्डर का मामला है। अब इसके अंदर आर्टिकल 131 दिया हुआ है, वो फेडरलिज्म से रिलेटेड है, कभी भी पूछ सकते हैं आर्टिकल 131 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। ये देखिए स्टैटिक में साथ चलते हैं हम। 131 आपको अदरवाइज हमें मिलता ही नहीं, हम याद नहीं करते, इतने आर्टिकल कौन याद करेगा। न्यूज़पेपर में जो आते हैं वो हमें सारे याद होने चाहिए कि 131 of the constitution related to federalism. अब ये देखिए, power of states to withhold consent to CBI is not absolute, explain with reference to the federal character of India. ये जो इस तरह के आर्टिकल आप पढ़ेंगे जब इनका आंसर बनेगा, मैगजीन में से नहीं बनेगा। कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हम इसका आंसर बनाएंगे मिलके जल्दी ही। अब ये फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड है और फाइनेंशियल डिवोल्यूशन और you can say fiscal federalism.
जो स्टेट्स को जो है ट्रांसफर होता है उसमें बहुत सारे स्टेट हैं जो जिनमें अपोजिशन पार्टीज हैं, गवर्न करनी है, उनकी हमेशा शिकायत रहती है हमें पैसा कम मिल रहा है, डिवोल्यूशन कम हो रहा है रिकमेंडेशन से इन रियल टर्म्स। तो इस आर्टिकल से आपको काफी कुछ जो है मिलेगा कि कैसे डिवोल्यूशन में जो है क्या डिवोल्यूशन करती है फाइनेंस कमीशन, क्या नहीं करती। दूसरा सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या है, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम क्या है, क्या वो फाइनेंस कमीशन के दायरे में आती है। ये सारे क्वेश्चन मैंने इसमें से निकाल दिए। जैसे ग्रांट इन एड है to the state is a statutory grant recommended by finance commission, जो ग्रांट इन एड जाती है, या टैक्सेस की डिवोल्यूशन है वो तो फाइनेंस कमीशन करता है, या पंचायत की है, लोकल बॉडीज की, ये सारा जो है उसका क्या क्या रोल है फाइनेंस कमीशन का, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि नया फाइनेंस कमीशन बना है, इसलिए इस साल जो है 2024-25 में मेन में भी आ सकता है, प्रीलिम में भी आ सकता है आगे। तो ये इसमें से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन निकाल दिए जो आपको भेज दिए जाएंगे जिन्होंने रजिस्टर किया है, एनरोल किया है। अब ये क्वेश्चन देखिए इस बार आ सकता है, explain the methods by which union government can transfer funds to a state government, क्या क्या मेथड है। What are the criteria for devolution of fifteenth finance commission for transfer of funds from union to states. अब ये याद रखना आपने, फिफ्टींथ का पूछा है, सिक्सटींथ का पूछा है, फोर्टींथ का पूछा है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। What are the challenges associated with devolution set by finance commission. और फाइनेंस कमीशन जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, हर पांच साल में प्रेसिडेंट जो है फाइनेंस कमीशन का चेयरमैन मेंबर्स को अपॉइंट करता है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो है आप भी बनाइए, इसमें से देख के आंसर इसका, फिर मैं मॉडल आंसर बनाऊंगा। इस तरह से हम जो है इसको हिट करेंगे ताकि हमारे मेन में 120 प्लस आए, 125 प्लस आए हर पेपर में, और प्रीलिम में तो जो है हमने 110 प्लस लेने हैं, उसमें तो ऐसा क्वेश्चन ही नहीं उठता, कोई सवाल ही नहीं उठता कि आप फेल हो जाए। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आज का, और ये क्वेश्चन बैंक में है यूपीएससी के, Wolbachia bacteria, biological pest control कितनी इंपॉर्टेंट इसमें है। इसका क्वेश्चन भी मैंने बनाया, ये देखिए आप, ये आप देख रहे हैं एक लीफ है, देखिए क्योंकि मैं एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हूँ, ये प्रैक्टिकल मैंने सारे किए हैं। आप ये देख रहे हैं व्हाइट फ्लाई है, ये टोमेटो पे व्हाइट फ्लाई है, यह क्या करती है, वायरस को फैलाती है, वायरल डिजीज को ट्रांसमिट करती है, वेक्टर है। और दूसरा ये जो है पत्ते का रस चूसती है, सेल सैप जो होती है ना उसको चूस लेती है, जिसका कलर चेंज होता है, पत्ता जो है मुरझा जाता है।
विल्टिंग हो जाती है, ये समझिए आप। और ये जो है टमाटो लीफ पे जो व्हाइट फ्लाई है, ये निम्फ लिखा हुआ है। निम्फ का मतलब होता है एग के बाद निम्फ और अडल्ट। आपको पता ना, आमतौर पर आपको चार स्टेज स्टेज पता है, एग, लार्वी, प्यूपा और अडल्ट। लेकिन वास्प है, वास्प जो है ना, ये वास्प है, इसके अंदर तीन स्टेज है सिर्फ, एक एग, निम्फ और अडल्ट। तो निम्फ को ये जो है एनकोर्सिया फॉर्मोसा वास्प है, ये खाता है, पैरासिटाइज करता है, खाता नहीं है, पैरासिटाइज करता है। पैरासिटाइज का मतलब उसका उसका चिपका रहता है और धीरे धीरे उसको खत्म कर देता है। प्रीडेटर होता है एकदम खाने, जैसे लेडी बर्ड बीटल प्रीडेटर है, वो एकदम खाती है एफिड को। ये जो मैं साइड में बताता हूँ ना, ये नोट कर लिया करो, ये मिलेंगे नहीं, मुझे अभी याद आया। ये लेडी बर्ड बीटल एफिड को खाती है, वो प्रीडेटर है, मीन्स एकदम खा गई। पैरासिटाइज होता है उसका चिपक जाना, तो धीरे धीरे उसका रस चूसना या ब्लड चूसना, उसको पैरासाइट कहते हैं। तो एनकार्सिया फॉर्मोसा वास्प जो है, ये इसके निम्फ जो है व्हाइट फ्लाई के, इनका चिपक जाता है। आप ये देख रहे हैं, ये जो ब्लैक हो रहे हैं ये पैरासिटाइज हो गए, व्हाइट है जो एक्टिव है रस चूस रहे हैं, व्हाइट निम्फ रस चूस रहे हैं, ब्लैक है जो ये पैरासिटाइज हो चुके हैं। ये करंट बायोलॉजी में आर्टिकल आया है और इसके अंदर क्या है, बहुत सारी बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। वोल्बचिया बैक्टीरिया पे क्वेश्चन आ सकता है कभी भी, ये वास्प के अंदर होता है, मॉस्किटो में होता है। अब इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि इन्होंने क्या किया, Wolbachia bacteria had manipulated the wasp, जो वास्प है एनकोर्सिया फॉर्मोसा, उसको इसने मैनिपुलेट कर दिया, मेल खत्म कर दिए, फीमेल फीमेल बढ़ेंगे वोल्बेचिया से। कैसे? Wolbachia bacteria can induce unfertilized eggs to somehow double the chromosome number. जो अनफर्टिलाइज्ड एग्स है ना, उसमें डबल हो जाता है क्रोमोसोम नंबर, और जो फर्टिलाइज्ड है वो सिंगल रहेंगे, उसमें सिर्फ मियोसिस होती है, और डबल में जो है ना माइटोसिस होती है। ये मैं आपको आराम से समझाऊंगा एग्रीकल्चर में अलग से भी। उसमें क्या होगा, जो अनफर्टिलाइज्ड एग्स है ना, अनफर्टिलाइज्ड एग्स, उसमें सिर्फ फीमेल ही बनेंगे, उसमें सिर्फ फीमेल बनेंगे, मेल नहीं बनेंगे। अब Wolbachia bacteria were shown enough smart enough to double the chromosome number to in their host unfertilized eggs. जो अनफर्टिलाइज्ड एग्स हैं उसमें तो क्रोमोसोम नंबर डबल हो जाएगा, मींस माइटोसिस हो जाएगी, और अनफर्टिलाइज्ड एग्स है उसमें मियोसिस होगी।
समझ गए? अनफर्टिलाइज्ड में जो है वो मियोसिस होगी और फर्टिलाइज्ड में एग्स में माइटोसिस होगी। ये समझो आप, इस आर्टिकल को पढ़ो, इस पे मैं स्पेशल आप कमेंट बॉक्स में बताना, इसमें स्पेशल एक वीडियो बना देंगे, डोंट वरी। ये मुझे क्लियर है बिल्कुल। वोलबैचिया बैक्टीरिया जो है उसका मीन्स उसके फीमेल फीमेल बनेंगे, मेल नहीं बनेगा। अब जैसे मान लिया किसी इंसेक्ट में फीमेल बनते हैं तो उसकी रिप्रोडक्शन ही कम हो जाएगी, मेल बनेंगे नहीं, ठीक है ना। और ये बायोलॉजिकल पेस्ट कंट्रोल कहते हैं इसको। यदि कोई पैरासाइट जैसे ये है एनकोर्सिया है वास्प, इसके निम्फ को जो है ये पैरासाइज करता है व्हाइट फ्लाई के, तो इसको कहते हैं हम biological pest control. Biological control pest का क्या फायदा है? ये एक तो लॉन्ग टर्म है, सस्टेनिंग है, सस्टेनेबल है, एनवायरनमेंट में पेस्टिसाइड नहीं आता, छिड़कने की जरूरत नहीं पेस्टिसाइड, और इकोनॉमिकल है। कितना इंपॉर्टेंट है। यदि हमने पैरासाइट और प्रेडेटर छोड़ दे खेत में, शुगर केन में बड़ा कामयाब है ये, शुगर केन में it is very successful to control the pest. तो ये आर्टिकल जो है आपको टोटली एग्रीकल्चर का है, इसके हम जो है आप कहेंगे कमेंट बॉक्स में तो दोबारा से जो है इसकी वीडियो बना देंगे अकेले आर्टिकल, ठीक है। और इसको मैं पूरा अच्छी तरह से इसमें नोट आपको दूंगा बना के। अब ये मैंने जो है क्वेश्चन बना दिया, व्हाइट फ्लाई क्या करती है, टमाटो में सेल सेप को सक करती है, उसकी वाइटलिटी खत्म कर देती है पत्ते की, पौधा सूख जाता है, विल्टिंग हो जाती है। और ये मैंने बताया कौन सी डिजीज, ये आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसको आपने सोल्व करना है इसको पढ़ के। अब ये बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने पब्लिकेशन निकाला है अपना, ये southern silk route Sikkim and Kalimpong wild flowers and landscapes, landscape scapes, ये डॉक्यूमेंट निकाला है। पूछ लेते हैं ये डॉक्यूमेंट किसने निकाला है, ये बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। इसमें एक तो ये लिखा हुआ है रोडोडेंड्रोन निवियम जो है स्टेट ट्री ऑफ सिक्किम है। इसमें कुछ ट्रीज दिए हैं जो एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, वो मैंने इसमें सारे क्वेश्चन बना दिए, तो आपने सारे याद करने। अब ये palimpsest historic emblem of reuse. अब इसमें यह बताया गया पार्चमेंट क्या होता है। Parchment was a writing material made from untanned skins of animals, specially goats. ये बड़ा एक्सपेंसिव था। पीपल ऑफन स्क्रैप्ड और washed off any existing text on parchment और रीयूज करते थे। इस रीयूज को जो है ना प्लिम्पसेस्ट कहते हैं। Many a famous work has survived only as palimpsests, क्योंकि बार बार लिखने कॉस्टली था ये पार्चमेंट, उसी पर दोबारा लिख दिया गया। तो ये ऐसे जो है इंक्लूडिंग सानाज प्लिम्पसेस्ट, Archimedes palimpsest, Cicero De Republica image, ये प्लिम्पसेट का नाम है। तो ये आपका प्रीलिम का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। और प्लिम्पसेट जो है refers to craters also on planetary bodies, उनको प्लिम्पसेट कहते हैं। Like other planets and moon, उनको भी प्लिम्पसेट कहते हैं। तो प्लिम्पसेट जो है in geology as a natural feature created by different structures. तो ये आर्टिकल पढ़ना है, ये कॉन्सेप्ट आते हैं आपके प्रीलिम में, कॉन्सेप्ट आएगा, ये कॉन्सेप्ट आपको नहीं मिलेंगे एल्सवेयर। अब इसमें गैलेक्सीज बताई है, दो गैलेक्सीज का नाम बताया है, तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप से इमेज लिए गए हैं, एक एनजीसी 2937 है, ठीक है ना। इस तरह से आपने एक 2936 है, ये याद रखना। ये स्पॉटलाइट में आपका बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल आते हैं, इसमें एक ट्राइबल विलेज के बारे में बताया है, कोया ट्राइब और कोंडा रेड्डी, ये ट्राइब जो है गोदावरी वैली के। तो इस तरह के आर्टिकल पढ़ के आपको ना कहीं ना कहीं एसए में, जीएस पेपर में काम आ जाता है। अब ये कर्नाटका, तमिलनाडु, कावेरी वाटर पे हमेशा ये आर्टिकल आते रहते हैं, आप बहुत सारे कवर किए हैं मैंने। कावेरी वाटर रेगुलेशन कमेटी से कहने पे ये कर्नाटका ने पानी छोड़ा, क्योंकि कर्नाटका जो है अपर राइपेरियन स्टेट है कावेरी का। इसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है प्रीलिम का कि काबिनी, हरांगी, हेमावती एंड कृष्णा राजा सागर, ये रिजर्वायर है, ये रिजर्वायर फोर रिजर्वायर है। ये पूछ लेंगे आपसे कौन सी रिवर बेसिन की है, आप इसमें फंस जाओगे। ये चार जो है काबिनी, हरांगी, हेमावती, कृष्णा राजा सागर, ये जो रिजर्वायर है वाटर स्टोरेज रिजर्वायर, ये कौन सी रिवर बेसिन की है। यहाँ तो आपको आसान लग रहा है कावेरी, लेकिन साथ में गोदावरी कृष्णा भी दे देंगे वो, तो आंसर इज कावेरी बेसिन। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके मेन के लिए और एसए के लिए भी। इंडिजिनस सीड जो है बीज उत्सव मना रहे हैं, बीज उत्सव, ये भील ट्राइब है और ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात के बॉर्डर पे ट्राइबल बेल्ट है। वहां पे इन्होंने क्या किया है कि मिलेट्स के बहुत सारी क्रॉप्स के ये सीड को एक्सचेंज करते हैं, इंडिजिनस सीड को। इसका फायदा क्या है, ये जर्म प्लाज्म है आगे आने वाली जनरेशन का। यदि ये इंडिजिनस सीड होंगे तो हमारी जो है फूड सिक्योरिटी है, इतना इंपॉर्टेंट है ये। ये साइंस का काम कर रहे हैं, मीन्स अच्छे सीड जो कर, जो है रिप्लेस करेंगे, वो एक दूसरे एक्सचेंज करेंगे तो जो है जर्म प्लाज्म उनका जो है एक्सचेंज होता जाएगा, बढ़ता जाएगा और बहुत सारी वैरायटी उससे universities, S A U, state agriculture universities, I C R निकाल सकती है जब ये मिलेंगे, क्योंकि जर्म प्लाज्म इंडिजिनस ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर ड्राउट रेजिस्टेंट वैरायटीज भी हैं, इसके अंदर जो है साल्ट टॉलरेंट वैरायटीज भी हैं, हाई यील्डिंग वैरायटीज भी हैं, उसमें जीन होते हैं, वो जीन निकाल लेते हैं ब्रीडर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बीज उत्सव, इसका एग्जाम्पल दे सकते हो आप कहीं पे भी। अब गिग वर्कर्स बिल पहले राजस्थान ने पास किया है, कर्नाटका ने। अब इसमें चैलेंज क्या है ये बताया गया है कि अभी इसमें ये क्लियर नहीं है, किसी भी राजस्थान में भी नहीं है, इसमें एम्प्लॉयर और गिग वर्कर का जो है रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं हुआ।
उनको सोशल सिक्योरिटी नहीं है उस लेवल की जो होनी चाहिए। प्लेटफॉर्म वर्कर्स, गिग वर्कर्स में मैंने एक वो बना दिया है मॉडल आंसर। आपने कर्नाटक का एग्जाम्पल दे सकते हैं, राजस्थान का एक्ट बन गया, ये बिल है। तो ये गिग वर्कर पे इस बार 10 नंबर का क्वेश्चन आ सकता है या 2025 में या 15 नंबर का, अभी तक नहीं आया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब ये स्पेस एक्स की जो है फाल्कन 9 रॉकेट है, ये याद रखना आपने, पूछ लेते हैं। फाल्कन 9 रॉकेट जो है ये किससे रिलेटेड है, नासा का नहीं, ये स्पेस एक्स का है, ठीक है। तो ये जो ग्राउंड पे वापस इन्होंने उतार लिया है, इसकी कोई प्रॉब्लम आ गई इसमें, जो इसकी जो है दो स्टेजेज है उसमें एक स्टेज में प्रॉब्लम आ गई, लीकेज हो गई ऑक्सीजन की, तो ये इसमें बताया गया। तो प्यारे विद्यार्थियों, रोजाना 3 से 4 बच्चे, कई बार 5 भी हो जाते हैं, वो पहले मुझे अपनी स्ट्रेटजी बताते हैं अपॉइंटमेंट लेके। पहले आप अपॉइंटमेंट लो मेरी मेल पे, फिर पूरे साल की स्ट्रेटजी डिस्कस करो। उनकी स्ट्रेटजी में मैंने परफेक्शन कर देता हूँ, क्योंकि यही समय है जब आप ये सोच सकते हैं कि मेरा रैंक आ जाएगा जुलाई, यही समय है करंट अफेयर आप जो है इस समय यदि शुरू करेंगे, एनसीईआरटी इस समय जो है अपने क्वेश्चंस की आंसर राइटिंग करेंगे, इस समय आप आंसर राइटिंग अपने ऑप्शनल की करेंगे, मेन के साथ तैयारी करेंगे, वो सारी स्ट्रेटजी में जो है मैंने आपके लिए 2-3 घंटे रखे हैं शाम को, चाहे आपने एनरोल किया है चाहे नहीं किया है। 10 से 11 लाख बच्चे बैठते हैं एग्जाम में, कितने ही बच्चे आ जाए मैं सबको अटेंड करूंगा। अपनी स्ट्रेटजी बनाइए, कैसे करंट तैयार करना है, कैसे स्टैटिक तैयार करना है, कैसे प्रीलिम एग्जामिनेशन में सेफ होना है। 2025 का जो प्रीलिम देंगे ना उसमें 100% सेफ कैसे होना है, वो स्ट्रेटजी मैं बताऊंगा आपको अपने एक्सपीरियंस से, 42 ईयर्स के एक्सपीरियंस से, as university professor, as a chief scientist, मैं आपकी ऐसी स्ट्रेटजी बना के दे दूंगा, आप बिल्कुल मार नहीं खाओगे। 10-11 लाख बच्चों में सबसे आगे खड़ा करना चाहता हूं मैं आप लोगों को, तो इसलिए इमीडिएटली आप एनरोल कीजिए। और इसमें जो है आपको ना केवल current affair daily daily current affair 2 न्यूज़पेपर से, मान लिया आप नौकरी करते हैं, कोई बात नहीं, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पाते कोई बात नहीं, मैं 100% दे रहा हूँ। आप एक मिनट भी नहीं पढ़ता पढ़ पाते फिर भी कोई बात नहीं, यदि आप एक घंटा मेरे साथ न्यूज़पेपर पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छा है, नहीं भी पढ़ पाते तो मैं कंप्लीट जो है आपको पैकेज दे रहा हूँ न्यूज़पेपर का डेली ट्रांसपेरेंसी से। और आप देखेंगे 2025 में 25 मई को मेरे 25 से 30 क्वेश्चन तो आपको करंट अफेयर के मिलेंगे, आप याद रखना ये बात। और मैं वो डिस्कस भी करूंगा जिस तरह से इस बार जो है 3 महीने के कोर्स में 25 से ज़्यादा क्वेश्चन आ गए, करंट अफेयर के सारे इंटरनेशनल आ गए, डायरेक्ट आ गए क्वेश्चन मेजोरिटी, इसी तरह अगली बार आएंगे। तो क्यों ना आप एनरोल कर लो अपनी सेफ साइड के लिए। Thank you very much, take care.